हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और जहां भी होंगे स्वस्थ और मस्त होंगे और लगातार मेरी वीडियो के साथ बने होंगे। तो आज के ब्लॉग में अपने भगवान जी से स्टार्ट की हूँ, तो राधे राधे आप सभी को। तो ये देख सकते हैं मैं अपने भगवान जी के दिया लगा दी हूँ और पूजा वगैरह सब कर ली हूँ और अभी मैं kitchen में आ गई हूँ। तो अंश चना के दाल मांग रहा था, जो भुना हुआ चना दाल आता है ना, तो उसी को मांग रहा था, तो फिर मैं उसको दे दी चने के दाल। और अभी अंश लेकर हॉल में चला गया है। और ये मैं दो पैकेट दूध है जिससे मैं पनीर बनाऊंगी, तो इसको मैं छान लेती हूँ छन्नी से। ऐसे तो कुछ रहता नहीं है, बाकी जब भी मैं यूज करती हूँ तो ज़्यादातर छान ही लेती हूँ। और सिया भी kitchen में आ गई है। तो ये देखिए दोनों पैकेट दूध में कट करके ये पतीला में छान दी हूँ और अभी मैं इंडक्शन पर रख दी दूँगी। और दोपहर के जो थोड़ा बहुत सब्जी और दाल बचा हुआ था ना, तो वही छोटा वाला कटोरा में निकाल कर मैं रख दी हूँ, तो वही ढकी हुई हूँ। और अभी मैं आ गई हूँ kitchen में, तो एक तरफ मैं चाय रखी हूँ और एक तरफ जो रात में दूध पीते हैं ये गैस पर वो है, और एक तरफ मैं पनीर बनाने के लिए दूध रखी हूँ। और मैं पनीर बनाकर डालती हूँ तो फट जाता है, मैं नींबू वगैरह नहीं डालती हूँ, बहुत कम ही नींबू से फाड़ती हूँ, ज़्यादातर बनाकर से ही पनीर बना लेती हूँ। तो ये देख सकते हैं एक साइड में चाय बन रहा है और एक साइड में रात में पीने के लिए बच्चे लोग का और husband ji के लिए दूध उबाल रही हूँ और एक साइड में पनीर बना रही हूँ। तो साथ के साथ सारे काम होता है ना तो ठीक रहता है, थोड़ा जल्दी हो जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा पनीर फट गया है, तो इसको एक गिलास पानी डालकर अच्छे से धो लूँगी और धोने के बाद मैं इसको एक गांठ बनाकर रख दूँगी कि पानी गरे। और ये पनीर मतलब दो पैकेट दूध में ना अच्छा खासा पनीर बन जाता है। जैसे ख़रीदने जाएंगे तो अस्सी रुपया के यहाँ पर दो सौ ग्राम पनीर मिलता है और जो दूध के पैकेट है ना तो बाईस रुपया के आता है, तो चौवालीस रुपया में अच्छा खासा पनीर बन जाता है। तो ये देख सकते हैं मेरा चाय बन गया, रेडी हो गया है। मैं गुड़ वाले ज़्यादातर चाय बनाती हूँ। चाय वगैरह पीकर हम हस्बैंड वाइफ विशाल आए हुए थे, बच्चे नहीं और ज़्यादा दूर नहीं है, तोरनगलू में आए थे हम हस्बैंड वाइफ। तो विशाल में ज़्यादा कुछ लेना नहीं था, पूजा वगैरह के कुछ सामान लेना था क्योंकि नवरात्रि चढ़ रहा है ना, और एक कलछिल भी लेना था और चप्पल वगैरह ये सब कुछ कुछ सामानें लेनी थी, घंटी वगैरह, तो वही सब आ गए थे। तो अभी देख सकते हैं husband ji गए हैं बिल कराने और ये चारों तरफ से मतलब कपड़ा लगाया हुआ है और कुछ ऑफ़र भी था। तो देखिए हम सब घर आ गए हैं और इसमें कुछ पूजा के सामान है और ये चप्पल है मेरा।
और यहाँ पर पतिदेव आज अपने हाथ से पॉपकॉर्न बोले कि मैं फोड़ता हूँ पॉपकॉर्न, बनाता हूँ कुकर में और तुम सब बैठ के खाना। तो ये देख सकते हैं कि ये पॉपकॉर्न फोड़ रहे हैं और इसमें ना ये सत्तर रुपये की इतना बड़ा पैकेट मिल गया है। तो थोड़ा सा घर का जो देसी घी है वो डाले हैं और थोड़ा नमक डाले हैं और कुकर गर्म हो गया है। उसके बाद ये ये जो मक्की को आता है ना पॉपकॉर्न फोड़ने वाला तो वो डाल दिए थे। और अभी हम सब पॉपकॉर्न खा लिए थे, उसके बाद मैं kitchen में आई हूँ चीला बनाने। तो यहाँ पर सिया भी आ गई है। तो husband ji बोले थोड़ा देर हम लोग बैठ के एंजॉय भी किए, मूवी भी देख रहे थे। तो मैं तो आधे पर मूवी छोड़ के चली आई थी और husband ji देख रहे थे, बेडरूम में आज टीवी ले गए हैं। तो ये देख सकते हैं मैं एक तरफ मैं धनिया की चटनी और एक तरफ सॉस दी हूँ और ये चीला निकाल के दे दूँगी, सिया को बोल दूँगी कि पापा जी को दे आ। तो सिया ऐसे खाना निकाल कर दे देने पर ना वो दे आती है पापा को। तो ये देखिए मैं नाइट के खाना है तो नाइट में आज मैं चीला बनाई थी। तो मैं सबके लिए ही चीला बनाई थी, कभी का अंश नहीं खाता है तो उसके लिए रोटी सेकना पड़ता है। बाकी आज इतना चीला मुलायम बन रहा था ना तो अंश भी खा लिया था, फिर मुझे रोटी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ा। ये देख सकते हैं। और एक तरफ से सीख सीख गया है मेरा चीला ना, तो इसको पलट लेती हूँ।
कौन लेगा बिस्किट?
मैं तो ये लूँगी।
अच्छा सिया वो लेगी और अंश ये लेगा और मैं ये ले लेती हूँ। ठीक है, आपके लिए पॉपकॉर्न है, मगर हमको भी थोड़ा सा पॉपकॉर्न में दीजिएगा।
और मेरे लिए? ओके, मैं पॉपकॉर्न
ये जो पनीर मैं बना के रखी थी ना, तो ये मतलब पानी गर गया है तो मैं इसको कट कर देती हूँ। और मॉर्निंग में मैं पनीर की सब्ज़ी बनाऊँगी नाश्ते में, क्योंकि सिया को टिफ़िन देना होता है मॉर्निंग में, तो इसीलिए मैं अभी कट करके रख देती हूँ। नाइट में ही कट करके रख दूँगी तो ठीक रहेगा, क्योंकि सुबह में उठकर फिर कट करना थोड़ा मतलब तामझाम हो जाएगा और मॉर्निंग में थोड़ा सा मैं टहलने भी निकलती हूँ। तो ये देख सकते हैं रात के समय कुछ इस तरह से व्यू दिखता है, बहुत ही अच्छा लगता है।
और अभी थोड़ा जूम करके दिखा रही हूँ मेन सिटी, बहुत ही अच्छा लगता है। जहाँ मतलब लाइट वगैरह ज़्यादा जल रहा है ना, वही हम लोग का मेन सिटी है। और नेक्स्ट डे हो गया है तो मैं अपने लिए गर्म पानी मैं मॉर्निंग में पीती हूँ, तो गुनगुना पानी कर ली हूँ और ये गिलास में निकाल लेती हूँ। और ये पानी इतना गर्म रहता है कि जैसे सिप सिप करके पीना होता है, बिल्कुल गुनगुना नहीं रहता है। तो अभी मैं यहाँ पर आराम से सुबह के टाइम में बैठकर सिप सिप करके पानी पी लूँगी, क्योंकि मतलब एक बार में करके पानी नहीं पी सकते हैं, इतना गर्म तो है। तो देख सकते हैं मैं पानी पी ली थी और अभी मैं लाइट बुझा देती हूँ kitchen का और हॉल का लाइट छोड़ देती हूँ। और छः बज गया है, मतलब दस दस पाँच मिनट मेरा गाड़ी फास्ट है।
देखिए गाइज, मैं घूमने आ गई हूँ। मॉर्निंग में मैं डेली ही टहलने आती हूँ और अभी सभी लोग सोए हुए हैं। बस मैं गर्म पानी पी हूँ। आटा गूँथा हुआ थोड़ा सा फ्रिज में रखा था तो मैं बाहर निकाल दी हूँ। और कल मैं पनीर कट की थी शाम में, तो वो भी बाहर निकाल के रख दी हूँ कि थोड़ा रूम टेम्परेचर पे आ जाए। और यहाँ से टहल के जाऊँगी तो फिर नाश्ता बनाऊँगी। सिया का स्कूल जाना है, पति देव के काम पर जाना है।
तो इस वीडियो को एंड कर लेती हूँ और मैं मिलूँगी नेक्स्ट वाली वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सुझाव देना ना भूलिएगा। चलिए दोस्तों, बाय बाय।